अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें।
Hello friends, welcome back to Achieva English learning classes. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं imperative sentence की। Imperative sentence मीन्स होता क्या है हिंदी में, सबसे पहले ये जान लेते हैं। Imperative sentence को हम बोलते हैं आदेशात्मक वाक्य। कभी-कभी लोग आदेशात्मक वाक्य के जगह पे आज्ञात्मक वाक्य भी बोलते हैं। और ये सेंटेंस जो होता है इम्परेटिव का, वो स्पेशली सब्जेक्ट you के लिए होता है, जिसे हम हिंदी में आप या तो तुम कह के भी बुलाते हैं। तो चलिए चलते हैं आगे, इसके यूज देखते हैं। इसके यूज़ में सबसे पहले हमको देखना पड़ेगा कि इसके थ्री कंडीशंस क्या-क्या हैं, क्योंकि कंडीशन के बेस पे हमको ये पता चलेगा कि हमको सेंटेंस कैसे यूज करना है। तो सबसे पहला कंडीशन देख सकते हैं आप लोग, ऑर्डर होता है। दूसरा कंडीशन देख सकते हैं एडवाइस होता है। और तीसरा कंडीशन आप लोग देख सकते हैं रिक्वेस्ट होता है। मीन्स ऑर्डर मीन्स आदेश, एडवाइस मीन्स सलाह और रिक्वेस्ट मीन्स आग्रह। आग्रह को हम निवेदन या फिर विनती भी बोलते हैं। इन तीनों को हम पॉइंट के अकॉर्डिंग देखते हैं कि किसके लिए यूज होते हैं। याद रखिएगा, जब भी कभी हम सेंटेंस से ऑर्डर करते हैं तो कुछ भी चीज़ किसी को करने के लिए कहते हैं। वहीं जबकि दूसरा कंडीशन है, इसे हम एडवाइस मीन्स सलाह देने के लिए यूज करते हैं, जो कि सेंटेंस को हमेशा ऑलवेज लिख करके बनाया जाता है या फिर यूज करके बनाया जाता है। और वहीं तीसरा जो रिक्वेस्ट है, इसके लिए आपको प्लीज़ यूज करना पड़ता है या तो काइंडली यूज करना पड़ता है, फिर इसके बाद से सेंटेंस को ट्रांसलेट करते हैं। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ऑर्डर जो है वो टू डू समथिंग, एडवाइस है ऑलवेज के साथ चलेगा और रिक्वेस्ट है जो प्लीज़ और काइंडली को लेके चलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसके पूरे यूज़ वन बाय वन करके। जैसा कि आप लोग समझ सकते हैं कि मैंने हर एक चैप्टर को आइडेंटिफिकेशन दे करके समझाया है, उसी तरह से हम imperative sentence को भी एक आइडेंटिफिकेशन देंगे जिसका आईडी है आ ओ ना ए। इसका स्ट्रक्चर होगा V one plus object plus R P, जो कि सबसे पहला ऑप्शन मीन्स सबसे पहला कंडीशन मैंने बताया था। Order means to do something means कुछ भी चीज़ करने के लिए। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं, उसे अभी यहाँ बुलाओ, तो लास्ट का जो आइडेंटिफिकेशन है वो आप समझ सकते हैं ओ आया है, इसलिए हम इस सेंटेंस को कुछ करने के लिए ऑर्डर दे रहे हैं किसी को, जिसका इंग्लिश सेंटेंस होगा ट्रांसलेशन। सबसे पहले आपको भी वन यूज करना है, मीन्स बुलाना, बुलाना मीन्स कॉल। अब उसे मीन्स ऑब्जेक्ट निकल रहा है हिम, और आर पी मीन्स निकल रहा है यहाँ मीन्स हियर, और लास्ट में फिर एक आर पी निकल रहा है नाउ मीन्स अभी। तो कंप्लीट सेंटेंस होता है कॉल हिम हियर नाउ।
नेक्स्ट एग्जाम्पल देख सकते हैं, यहाँ से जाओ। तो यहाँ पास भी आप देख सकते हैं कि लास्ट में ओ की मात्रा आ रहा है, मीन्स ओ आ रहा है। इसके लिए भी आपको अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर यूज करना होगा, जिसमें सबसे पहले आपको वर्ब लिखना है, मीन्स सबसे पहले आपको जाना का मीनिंग लिखना है, मीन्स गो। फिर इसके बाद से देखिए से के लिए फ्रॉम, और फिर इसके बाद से यहाँ के लिए हियर, मीन्स कंप्लीट सेंटेंस है गो फ्रॉम हियर। अगला सेंटेंस है चुप रहो। चुप रहो, लास्ट में देखिए रहो मीन्स ओ की मात्रा भी आ रहा है इसमें फिर से, तो इसका कंप्लीट सेंटेंस होगा रहना के लिए कीप और चुप के लिए साइलेंट, मीन्स कीप साइलेंट। एक चीज़ और याद रखना है कि कभी-कभी बहुत से लोग रूडली बिहेव करते हैं तो बोलते हैं, जैसे लास्ट वाले सेंटेंस को एग्जांपल देता हूँ, चुप रहो के जगह पे बोलते हैं चुप रहना, तो उसके लिए भी आपको कीप साइलेंट ही यूज करना है। तो ना आए आइडेंटिफिकेशन या फिर आ आए या फिर ओ आए या फिर ए आए, कोई भी आइडिया आए तो आपको इसी के अकॉर्डिंग लिखना होगा, इसी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग। चलिए चलते हैं सेकेंड कंडीशन की तरफ। हमारा सेकेंड कंडीशन है एडवाइस। और मैंने ये बताया था जब भी कभी हम किसी को एडवाइस देते हैं तो सेंटेंस के सबसे शुरू में हमको ऑलवेज यूज करना पड़ता है, जिसका हिंदी होता है हमेशा। एक एग्जाम्पल देख सकते हैं, हमेशा सकारात्मक सोचो। तो ये सेंटेंस हम एडवाइस के लिए यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पास आपको हमेशा के लिए
ऑलवेज लिखना पड़ेगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब स्ट्रक्चर में आपको भी वन से जस्ट पहले ब्रैकेट में जो डैश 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 है उसके पास आपको ऑलवेज लिखना होगा, फिर इसके बाद से भी वन, फिर ऑब्जेक्ट, फिर आर पी। कंप्लीट सेंटेंस देखिए, हमेशा सकारात्मक सोचो, मीन्स ऑलवेज थिंक पॉजिटिव। तो यहाँ पास भी वन थिंक हो गया और पॉजिटिव आपका ऑब्जेक्ट और हमेशा के लिए ऑलवेज। और सेकेंड कंडीशन देखिए, आई मीन सेकेंड एग्जाम्पल देखिए, हमेशा सच बोलो, means always speak the truth. उसके बाद से जो एग्जाम्पल है वो देखिए, हमेशा गाड़ी धीरे चलाओ, always drive the car slowly. तो यहाँ पर आप काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं कि ऑलवेज वाले सेंटेंस जितने भी होंगे, मीन्स एडवाइस वाले, वो कैसे और किस तरीके से बनेंगे और इसके स्ट्रक्चर्स क्या होंगे।
सो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं तीसरा कंडीशन। तीसरा कंडीशन जैसे हमने बताया था रिक्वेस्ट के लिए होता है। जब भी कभी हम किसी से रिक्वेस्ट करते हैं तो शुरू में हमको सेंटेंस के प्लीज़ या तो काइंडली यूज करना पड़ता है, जिसका हिंदी होता है कृपया। तो यहाँ पास आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं, जहाँ पास हम ऑलवेज लगाते थे हमेशा के लिए, उसके जगह पे अब हमको कृपया के लिए प्लीज़ या तो काइंडली यूज करना होगा। और फिर इसके बाद से भी वन, फिर ऑब्जेक्ट, फिर इसके बाद से आर पी लगा करके सेंटेंस को ट्रांसलेट करना होगा। तो चलिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है कृपया धीरे बोलिए। तो यहाँ पास देखिए धीरे बोलने के लिए यहाँ पास रिक्वेस्ट किया जा रहा है, जिसके लिए हमको कृपया यूज करना पड़ा है। तो इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले आपको कृपया का मीनिंग मीन्स प्लीज़ या तो काइंडली लगाना है, फिर इसके बाद से भी वन मीन्स बोलना के लिए स्पीक, और फिर इसके बाद से धीरे के लिए आपको ऑब्जेक्ट मानना होगा या तो आरपी मान सकते हैं।
तो यहाँ पास सॉफ्टली यूज़ कर सकते हैं। फिर कंप्लीट सेंटेंस होगा, कृपया धीरे बोलिए मीन्स प्लीज़ स्पीक सॉफ्टली। तो चलिए सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं, कृपया मेरी मदद कीजिए। तो यहाँ पास आपको कृपया के लिए काइंडली या तो प्लीज़ में से कोई एक वर्ड यूज़ करना है। फिर इसके बाद से हेल्प मीन्स वर्ब लिखना है, उसके बाद ऑब्जेक्ट मीन्स मी। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा प्लीज़ हेल्प मी। चलिए थर्ड एग्जाम्पल देख लेते हैं, कृपया हमें माफ़ कर दीजिए। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं माफ़ी मांगी जा रही है किसी गलती के वजह से। तो यहाँ पास आपने कृपया के लिए काइंडली यूज किया, फिर माफ़ करने के लिए फॉरगिव और हमें के लिए ऑब्जेक्टिव फॉर्म अस लिखा गया है। तो कंप्लीट सेंटेंस बन रहा है kindly forgive us. So friends, इसी तरह से आपको पूरे सेंटेंस बनाने होंगे तीनों कंडीशंस के लिए। फर्स्ट कंडीशन आपको पता होगा कि
पहला कंडीशन ऑर्डर के लिए था।
सेकंड कंडीशन मीन्स एडवाइस के लिए हुआ था और थर्ड कंडीशन आपका रिक्वेस्ट के लिए। तो तीनों कंडीशंस के लिए आपको सेंटेंस प्रैक्टिस करते रहना है इसी स्ट्रक्चर के बेस पे। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप ज़रूर हमसे कांटेक्ट करें या तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। सो फ्रेंड्स, चलिए कुछ सेंटेंस प्रैक्टिस के लिए हम देते हैं, उसको आपको ट्रांसलेट करना होगा। पूरे सेंटेंस मिक्स रहेंगे, तीनों कंडीशन उसमें इंक्लूड रहेंगे। तो आपके सेंटेंस ये हैं। इन सभी सेंटेंसेस को आप प्रैक्टिस के लिए ट्रांसलेट करें और कोशिश करें कि कमेंट बॉक्स में इनके सभी के आंसर आई मीन ट्रांसलेशन लिख के आप भेजें। और इसी के साथ हम देखते हैं इसके नेगेटिव पार्ट को। नेगेटिव पार्ट को या, याद रखिएगा, यूज करने के लिए आपको ये फार्मूला यूज करना होगा अकॉर्डिंग टू कंडीशन। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट क्लियर नहीं होता है तो एक बार इस वीडियो को और देखें, और फिर भी अगर क्लियर नहीं होता है तो हमसे ज़रूर कांटेक्ट करें या फिर हमें कमेंट में ज़रूर पूछें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Have a good one, take care, bye bye.